Hello everyone, welcome to SSC Insight. So कल SSC cgl 2018 का final marks statement upload हो चुका है SSC के वेबसाइट में। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ मेरी जो मार्क्स है वो शेयर करने जा रही हूँ। पहले मैं आपको CGL tier 1 का जो मार्क्स स्टेटमेंट है वो आपको दिखाऊंगी एंड उसके बाद final marks statement दिखाऊंगी, क्योंकि final marks statement में जो चारों जो सेक्शन होता है टीयर 1 का उसका अलग-अलग इंडिविजुअल मार्क्स नहीं होता है, तो इसलिए पहले टीयर 1 का मार्क्स स्टेटमेंट आपको दिखाऊंगी, उसके बाद फाइनल। तो ये है CGL 2018 का टीयर 1 का मार्क्स स्टेटमेंट। तो पहले मैं एक बात बताना चाहती हूँ कि मैंने प्रिपरेशन स्टार्ट किया था अगस्त 2018 में। तो तब जब फॉर्म फिल किया था तो इस लॉजिक से ही फॉर्म फिल किया था कि CGL 2018 मेरा एक ट्रायल होगा, क्योंकि तभी एग्ज़ाम होने का बात हो रहा था। बट CGL 2017 के लिए वो पोस्टपोन हो गया था एंड जितना टाइम पोस्टपोन हुआ था बस उतना टाइम मेरे प्रिपरेशन था, मतलब कि अगस्त 2018 से जून 2019 तक मेरा 10 मंथ्स का प्रिपरेशन था। पूरा 10 मंथ्स का प्रिपरेशन में मैंने CGL किया है। तो ये है मेरा टीयर 1 का मार्क्स स्टेटमेंट। तो जब भी आ, मैंने एग्ज़ाम हॉल में एंटर किया तो एज़ यूजुअल मेरा बहुत लो कॉन्फिडेंस था एंड उसके रिफ्लेक्शन मेरा रीजनिंग में दिख रहा है। तो रीजनिंग से मैं स्टार्ट करती हूँ। तो जब रीजनिंग में स्टार्ट किया तो पहले मिनट्स में मैं कुछ कर ही नहीं पाई, इतनी लो कॉन्फिडेंस थी मेरा। एकदम शुरू का दिन था, तब एकदम प्रिलिमिनरी स्टेज था मेरा। इनफैक्ट मैंने CGL के पहले कोई SSC का एग्ज़ाम भी नहीं दिया था। तो ये मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था एंड फर्स्ट SSC का भी एग्ज़ाम था। तो ये मेरा मार्क्स स्टेटमेंट है रीजनिंग का, जीके का एंड क्वांट का इंग्लिश का कंपैरेटिवली बेटर है उन दोनों के, उन दोनों से। तो मेरा रॉ स्कोर 150 था एंड उसके बाद फाइनल नॉर्मलाइज्ड स्कोर इतना हुआ था। तो जब मैंने एग्ज़ाम दे के निकला तो मैं इतना डिसअपॉइंटेड थी कि मैं इतने हताश हो चुका था कि मुझे ऐसा लग रहा था कि CGL 2018 तो मुझसे ना हो पाएगा, आ, मेरा सभी मेहनत बेकार हो गया, अब मेरा तो 2019 के लिए ही वेट करना पड़ेगा। तो इतनी हताश हो चुकी थी कि मैंने टीयर 2 का प्रिपरेशन ही स्टार्ट नहीं किया। मेरा जून में CGL हुआ, उसके बाद जुलाई में CHSL 2018 था एंड अगस्त में MTS 2019 था। तो तब मुझे लगने लगा कि ये दोनों ही मेरे पास अब अपॉर्चुनिटी बची है CGL 2019 के पहले, तो ये दोनों दोनों ही मुझे लगाना होगा, क्योंकि टीयर्स भी कम होते हैं CGL के रिस्पेक्ट से CHSL and MTS में। तो मुझे लग रहा था कि मुझे वही दोनों टारगेट करना चाहिए, क्योंकि CGL 2018 तो मुझे नहीं होगा, क्योंकि मेरा एक एज आ एजम्पशन था, जो टॉपर्स को जो इंटरव्यू होता है उससे मेरा यही एजम्पशन था कि अगर आपको 165 प्लस स्कोर नहीं होगा तो आपको फाइनल सिलेक्शन नहीं मिलेगा।
तो ऐसा लगने लगा था कि हो सकता है कि टीयर टू में मेरा सिलेक्शन हो जाए, बट फाइनल तक मैं नहीं पहुंच सकती क्योंकि मेरा एटे अटेम्प्ट भी बहुत अच्छा नहीं था। जो जैसे दिखाता है कि फाइनल सिलेक्शन के लिए जैसा होना चाहिए वैसा अटेम्प्ट नहीं था। तो इसलिए इतना हताश हो चुकी थी, टीयर टू के प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं किया। जुलाई में सी एच एस एल हो गया, अगस्त सेवेंथ में मेरा एम टी एस था, एम टी एस हो गया। उसके बाद मुझे लगा कि थोड़ा टीयर टू का प्रिपरेशन कर लेती हूँ क्योंकि टीयर टू में हो सकता है कि मेरा सिलेक्शन हो जाए, अगर लास्ट तक नहीं पहुँच पाई तो एक एक्सपीरियंस तो हो जाएगा। तो इससे मैंने स्टार्ट किया था मेरा जो टीयर टू का प्रिपरेशन। एंड टीयर टू का जब प्रिपरेशन स्टार्ट किया तभी मैं समझ गई थी कि मेरी जो कंडीशन है वो बहुत ही ख़राब है, क्योंकि टीयर टू का जो मैथ्स था वो मैं कंप्लीट नहीं कर सकती थी एक टू हंड्रेड क्वेश्चन टू आवर्स में। तो वो मेरे लिए बहुत बड़ा बैरियर हो चुका था। पहले पहले इंग्लिश भी मैं कंप्लीट नहीं कर सकती थी, तो इसलिए तो मैं मतलब कि जितना हताश था मैं मैंने उससे ज़्यादा मैंने मैंने हताश हो गई थी, क्योंकि अब मुझे लगने लगा था कि अगर सिलेक्शन हो भी जाए तो भी मैं मैथ्स के लिए मतलब मैं कंप्लीट तो नहीं कर पाऊँगी मैथ्स टू आवर्स में, तो मैथ्स के लिए मेरा तो ये चांस रह जाएगा। तो यही एक सरप्राइज़ है मेरा इस मार्क्स स्टेटमेंट में, मेरा फाइनल मार्क्स स्टेटमेंट में आ, मेरी जो मैथ्स का स्कोर है वही एक सरप्राइज़ है कि आ, इतना स्कोर में भी सिलेक्शन हो सकता है। ठीक है, तो मैं अब आपको फाइनल दिखाती हूँ मेरी जो फाइनल मार्क्स स्टेटमेंट है। तो 11 सितंबर से टीयर टू शुरू हो रहा था एंड uh, मुझे uh, याद है कि नियर अबाउट 26 27 अगस्त इस टाइम पे टीयर वन का रिज़ल्ट आउट हुआ था। जब टीयर वन का रिज़ल्ट आउट हुआ तो मैं तो इतना शॉक्ड हो गया था कि इतना मार्क्स मेरा इंक्रीज़ हो चुका था नॉर्मलाइजेशन के वजह से। जैसे कि CGL 2018 के पहले नॉर्मलाइजेशन नहीं था, तो नॉर्मलाइजेशन में एक्चुअली कितना मार्क्स इंक्रीज़ हो सकता है, शिफ्ट वाइज कितना डिफ़र करता है, इसके बारे में किसी को भी कोई आइडिया नहीं था। मुझे तो आइडिया नहीं था। तो इतना मार्क्स रॉ स्कोर मेरा इतने आने के बाद मुझे और भी ज़्यादा रॉ स्कोर मतलब रॉ स्कोर के बाद नॉर्मलाइज्ड स्कोर इतने ज़्यादा आने के बाद मुझे और भी अफसोस होने लगा कि क्यों मैंने टीयर टू की प्रिपरेशन पहले नहीं शुरू की थी। तो बहुत ही अफसोस के साथ एक्चुअली मैंने टीयर टू देने जा रही थी। तो ये मेरा फाइनल मार्क्स स्टेटमेंट है, ये मेरा एलोकेशन डिटेल्स है, आप देख सकते हैं। ये मेरा एलोकेटेड पोस्ट डी थर्टी फोर है, जो कि है auditor in CGDA, Comptroller General in Defence Accounts, which comes under Ministry of Defence. Okay, and ये रहा मेरा टीयर वन का नंबर, नॉर्मलाइज्ड स्कोर, जो आप ऑलरेडी देख चुके हैं। तो सरप्राइज़ आप यहाँ है मेरा टीयर टू के मार्क्स से।
तो ये है मेरा टीयर टू के मार्क्स, ठीक है। तो जनरली हम ऐसे ही जानते हैं कि आ, आ, कि मैथ्स मतलब क्वांट एंड इंग्लिश के लिए आप आपको एटलीस्ट 170 प्लस लाना होता है, मतलब दोनों को जोड़ के आउट ऑफ 400 आपको 350 प्लस लाना होता है, ऐसा ऐसा ही मैंने सुना था। तो ऐसा ही टारगेट था। बट मैथ्स में मैंने एकदम ही कंप्लीट नहीं कर सकती थी, क्योंकि मैं आ, बहुत डिटेल में एक्चुअली तब करती थी, तब की बात थी, अब तो बहुत ही सब कुछ अलग हो चुका है। तो बहुत डिटेल में मैं मैथ्स करती थी एक्चुअली, तो इसलिए मैं हंड्रेड क्वेश्चन कभी भी कंप्लीट नहीं कर पाती थी। तो ये मेरा सबसे बड़ा ड्रॉबैक था। तो मैंने मैथ्स बहुत ही कम अटेंड किया था एंड जितना भी मेरा रॉ स्कोर था उससे भी मेरा नंबर डिक्रीज़ हो गया था एंड डिक्रीज़ होके मेरा नॉर्मलाइज्ड स्कोर ये रहा क्वांट का। तो जब मैं क्वांट दे के निकला था तो मैं ऑलरेडी जान जान गई थी कि क्या डिज़ास्टर मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ। तो पता नहीं कहाँ से इतना पॉजिटिव एनर्जी आ गया। जनरली मैं बहुत लो कॉन्फिडेंस में था तभी, तो पता नहीं कहाँ से इतना पॉजिटिविटी आ गया कि मुझ में कि अब तो यहाँ आइदर उस पर या उस पर, इस पर उस पर हो चुका था एक कंडीशन कि अब तो मेरा कोई होप नहीं रहा, तो मैं इंग्लिश में एकदम तोड़ फोड़ दूंगी, ऐसा एक एटीट्यूड आ गया मुझ में कि अब जो हो जाए इंग्लिश तो मैं अच्छा दे के रहूँगी। ऐसा कहाँ से मतलब साढ़े दस से साढ़े बारह तक मैथ्स होता है एंड उसके बाद थ्री टू फाइव होता है इंग्लिश। तो उसी बीच में पता नहीं क्या आ गया मुझ में कि इतनी पॉजिटिविटी आ गई कि जो हो गया तो हो गया। क्वांट तो मैंने ऐसे ही सब कुछ ख़त्म कर ही दिया क्वांट में, अब तो इंग्लिश में मुझे एकदम हंड्रेड परसेंट पोटेंशियल देना है मेरा। तो इंग्लिश दिया एंड <laughs> उसका नॉर्मलाइज स्कोर आप देख सकते हो। तो इंग्लिश के लिए ही मेरा बेसिकली मैं इंग्लिश को ये क्रेडिट दे सकती हूँ कि इंग्लिश ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। मैथ्स में जो डिज़ास्टर हुआ वो सपोर्ट इंग्लिश ने दे दिया। एंड uh, मेरा फर्स्ट लिस्ट में सिलेक्शन uh, हुआ था। इसके लिए मैंने ये जनरल स्टडीज़ का जो फिनेंस एंड इकोनॉमिक्स का पेपर होता है वो भी uh, मैंने दिया था। इसके बारे में तो मुझे कुछ आइडिया भी नहीं था, मतलब जब लिस्ट वन में सिलेक्शन हुआ मुझे यही समझ नहीं आ रहा था कि list one list two list three क्या होता है, क्योंकि एकदम प्रिलिमिनरी स्टेज था, तभी कुछ आइडिया भी नहीं था। एंड मैं कोई आ, मेरा कोई कम्युनिटी भी नहीं था, मैं एकदम एकदम ही अकेले प्रिपरेशन किया था, पूरा सेल्फ स्टडी, एकदम अकेले, एक भी फ्रेंड नहीं था मेरा जो ये SSC का प्रिपरेशन कर रहा है। तो मुझे कुछ अता पता नहीं होता था, जो भी जानता था वो ऑनलाइन ही जानता था यूट्यूब से। इनफैक्ट मैं तब कोई फेसबुक ग्रुप में भी नहीं था कि कुछ उससे पता चले।
तो ये होता भी क्या है मुझे ये भी नहीं पता था। वो इंग्लिश का एग्ज़ाम हो गया, उसके बाद एक दिन था, उसमें मैंने <laughs> ये थोड़ा सर्च किया सिलेबस क्या है, तो पता चल गया कि ये मुझसे नहीं हो पाएगा, तो ऐसे ही देने चले गए। अब सिलेक्शन हो गया है लिस्ट वन में तो क्यों मिस करें, तो ऐसे ही सिलेक्शन दे देने चले गए, तो इससे ये मार्क्स आता है, इसका कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। तो ये रहा। तो यही आपको मैं कहना चाहती हूँ कि मेरे पास ऐसे कमेंट्स आते हैं कि मैथ्स बहुत वीक है, ठीक है। वीक है तो वीक तो नहीं रखना चाहिए आपको, तो एकदम प्रिपरेशन तो आपको एकदम हंड्रेड परसेंट ही करना होगा एंड हंड्रेड परसेंट ही आपको देना होगा, ठीक है। बट अगर आपके पास ऐसा कोई सब्जेक्ट है जो वीक है तो उसके साथ साथ ऐसा कोई सब्जेक्ट भी होना चाहिए जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। इंग्लिश मेरा उतना भी स्ट्रॉन्ग नहीं था, बट पता नहीं क्या हो गया था कि मैंने सभी लगभग टू हंड्रेड तो अटेम्प्ट किया ही था। इनफैक्ट मेरा एट या नाइन मतलब इनकरेक्ट हुआ था, मुझे ठीक से याद नहीं है, याद करके देखना पड़ेगा। तो इतना अच्छा हुआ था मेरा इंग्लिश, एंड इंग्लिश के वजह से ही मैं बच गई थी। तो ऐसा ही है, अगर आपका कुछ भी थोड़ा सा वीक है, मैथ्स मेरा वीक नहीं था, मैथ्स में कंप्लीट नहीं कर पाती थी, यही मेरा सबसे बड़ा प्रॉब्लम था। मतलब प्रैक्टिस लैग हो गया था, क्योंकि मैंने उतना बीच में उतना टाइम कंसिस्टेंसी मेरा नहीं था, मैंने कुछ और ही पे कंसंट्रेट किया था, M T S C H S L S में कंसंट्रेट किया था, तो इसलिए यहाँ डिज़ास्टर हो गया। तो इसके बाद मेरा एक ज़िद हो गया था, मैथ्स तो मैं अच्छा करके रहूँगी, कोई मुझे रोक नहीं सकता। तो इतना ज़िद हो गया, इतना ज़िद हो गया, मैथ्स पे ऊपर मैंने बहुत मेहनत की, बहुत मेहनत की, एंड उसका फल मुझे सी जी एल नाइनटीन पे मिल चुका है। मिल चुका है मतलब सी जी एल नाइनटीन पे मेरा मैथ्स अच्छा गया है, कंपेरेटिवली बहुत ही बेटर है एक्चुअली। सी जी एल 2018 से कोई मुकाबला नहीं है मैथ्स का। तो अब सिनेरियो एकदम चेंज हो चुका है। मेरा जो ज़िद था मैथ्स अच्छा करने का, वो मैं कह सकती हूँ कि सफल हो चुका है। तो यही है कि अगर आपका कोई पार्ट वीक है तो और एक पार्ट को इतना स्ट्रॉन्ग बना दो कि वो उसको भी सरपास कर जाए कर जाए। बट आपको ये याद रखना चाहिए कि सीजीएल में चारों के चारों सेक्शन आपका एकदम स्ट्रॉन्ग होना ही चाहिए। ये कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास कि कोई वीक हो जाए, वीक हो जाए तो उसको अच्छा करना पड़ेगा आपको, ये आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये रहा मेरा टीयर टू का मार्क्स एंड उसके बाद आता है टीयर थ्री। एंड टीयर थ्री का तो कोई भरोसा ही नहीं है, मतलब जो भी कर लो उसका तो क्या ही मार्क्स आता है उसका कुछ मुझे समझ नहीं आता। मतलब एक एवरेज मार्क्स मुझे लगता है कि उन लोग देते हैं, आइडिया नहीं है एक्चुअली टीयर थ्री में किस बेसिस पे, क्योंकि टीचर टू टीचर वेरी करता है ना मार्क्स। तो टीयर थ्री में तो जितना भी कर लो आ, पता नहीं आ, कुछ लोगों को तो अच्छा मार्क्स आता भी है। आ, मेरा उतना भी बहुत अच्छा तो नहीं हुआ था बट मॉडरेट लेवल का हुआ था, थोड़ा ज़्यादा आ सकता था पर ठीक है, जो भी आ गया उससे मैं सेटिस्फाइड हूँ। एंड उसके बाद आता है टीयर फोर। तो टीयर फोर का मार्क्स ऐड नहीं होता, बट टीयर फोर का जो मार्क्स आज आया है उससे मैं बहुत ही ज़्यादा सेटिस्फाइड हूँ, क्योंकि आ, क्या हुआ था कि कोविड नाइन्टीन की वजह से सब जो एग्ज़ाम था वो पोस्टपोन हो गया था। तो ऐसा हुआ था कि नवंबर दिसंबर में हर वीक में दो दो एग्ज़ाम आ गया था मेरा, तो बहुत ही रश में मैंने ये टीयर फोर का प्रिपरेशन किया था। टाइपिंग का मेरा थोड़ा सा प्रैक्टिस था, बट आप लोग जो जिन्होंने भी क्रैक किया है उनको पता है कि टाइपिंग में वो पहले का प्रैक्टिस से कुछ नहीं होता, आपको एकदम हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिस में ही रहना चाहिए जब आप एग्ज़ाम देने जाओगे। तो जो भी है, ये इतनी रश में मैंने एग्ज़ाम देने गया टीयर फोर, तो मुझे लग रहा था कि इसमें मैं अगर ब्लंडर करती हूँ तो मैं तो गई, ऐसा मुझे लग रहा था, बट कुछ भी नहीं हुआ। इनफैक्ट एग्ज़ाम देने के बाद ही मैं समझ गई थी कि नहीं, मेरा टाइपिंग में मोस्ट प्रोबेबली कोई एरर नहीं है। एंड आज जो प्रूफ हो गया, ये देखिए मेरा डी एस टी में मिस्टेक्स ज़ीरो है, मतलब मेरा हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी है। तो ये मेरे लिए बहुत ही खुशी की बात है। मुझे कुछ ऐसा फ़र्क नहीं पड़ता कि इसका मार्क्स काउंट होता है कि नहीं, सब हर वक्त काउंट होना ही इम्पोर्टेंट नहीं है, खुद का सेटिस्फेक्शन भी ज़रूरी होता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे टाइपिंग का लेसन है, तो वो वहाँ पे जैसे किया गया है, जैसे सिखाया गया है, मैंने एकदम हूबहू वैसे ही किया था, मतलब सीखा था वैसे ही एकदम एस एंड ऐसे ही प्रैक्टिस किया था, एंड उसका फल आपके नज़र के सामने है, ठीक है। एंड सीपीटी मार्क्स होता है, सीपीटी 200 में होता है, एंड टू हंड्रेड टू हंड्रेड में मेरा 192 आया है। ये भी मेरे लिए बहुत ही खुशी की बात है। तो मैं टीयर फोर के मार्क्स से बहुत खुश हूँ, जैसे कि टीयर वन के मार्क्स से बहुत खुश खुश थी, एंड ऑब्वियसली टीयर टू का इंग्लिश के मार्क्स से तो बहुत ही ज़्यादा खुश थी। तो ये रहा आ, मेरा मार्क्स स्टेटमेंट। एंड सीपीटी का वीडियो आप देख सकते हो मेरे चैनल पे है। मैंने बहुत सारा पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन का वीडियो ऑलरेडी बना चुकी हूँ, एंड एक्सेल का अभी तक बनाया नहीं, एक्सेल का भी बनाऊंगी बहुत जल्द। तो आ, ये रहा मेरा marks statement. And here I revealed each and every individual marks with you. So that's all. Thank you.